असलाम अलेकिम वर्ज, वेलकम बैक, आज की वीडियो को हमारा टॉपिक है how to make great sheet for our road by using station, elevation and slope data तो लास्ट कुछ वीडियो से हमने यह data अक्सट किया है civil 3D में, अभी हम उसी data को यूज़ करते हैं इसको excel में बनाएंगे तो वीडियो स्टाट करने से पहले आप लोग उसे request है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको like और share जरूर करें तो civil 3D में हमारे पास यह data है, cross section भी है और plan में भी हमने इसको plot किया था, यहाँ पे elevation औगरा जो भी है वो हमने इसमें लगाए थे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तो अभी right यह एक right link का और एक left link का मैंने data जो है वो separate दो फाइल में super elevation का slope जो है उसको मैंने export किया है, उसी को use करते हुए हम इसको complete करेंगे, उससे पहले हमें जो चीज required है, वो central line के station और elevation required है तो अगर profile की report लेंगे तो उसमें super elevation के station नहीं आएंगे इसमें, इसलिए मैं यह जो point राकिये हुए मैंने, मैं इनी की report ले लेता हूँ, तो यहाँ मेरे पास report manager में station offset के option है, मैं इसको execute करता हूँ, यहाँ मेरे पास सारे जो point हमने corridor point plot किये थे, वो सारे इसमें है, तो यहाँ मैं इसको save करता हूँ, यह location है, ओके, और इसको मैं just point का नाम दे देता हू ओके, मैं save करता हूँ इसको, और create करता हूँ, report हमारी create हो गई है, आप लोग देख सकते हैं, इसको मैं close करता हूँ, यहाँ पे मैं folder प्रोज करता हूँ, यह अभी जो हमने create की है report, इसको मैं excel के साथ यहाँ पे मैं open कर रहा हूँ, यह report हमारी अभी create हुई थी, तो इसमें स करता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे sort and filter आपने करना है, और यहाँ पे हमें जो letter required है, वो centerline के point required है, ओके, और यहाँ से मैं इसकी selection लेता हूँ, ओके, इसको मैं copy करता हूँ, new file में, और इसमें मैं इसको paste कर देता हूँ, ओके, paste value, यहाँ पे आ गया यह, यहाँ पे मुझे जो अभी चीज़े required नहीं है, वो, यह चीज़े मुझे required नहीं है, point number भी required नहीं था, description भी required नहीं है, ओके, यहाँ पे मैं control app करता हूँ, और यहाँ पे मुझे m की value नहीं चाहिए, ओके, यह चला गया, यहाँ से, अभी यहाँ पे यह जो plus है, यही भी value मुझे नहीं चाहिए, तो मैं इसको भी replace हाल करता हूँ, तो यहाँ पे station मेरे साथ आ गया है, यहाँ पे file में, इसको मैंने यहाँ से copy किया, copy, और यहाँ यहाँ यह जो grade sheet आपने, यहाँ आमने रखी है, इसमें लाके मैंने paste value कर दि इसे, first station के सामने मैंने इसको paste value कर दिया, जैसे मैं paste value किया है, तो आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे, सारी value as it is appear हो गई है, ठीक है, जब हम यहाँ पे slope डालेंगे और आपने offset डालेंगे, तो यह सारी value automatically calculate हो जाएंगी, तो इसके लिए जो है, मैंने right और left के जो slope में व next finish, यह हो गया अभी, अभी आपने इसको smallest to largest जो है वो, order में आपने इसको sort कर देना है, home tab, यहाँ से आपने sort कर देना है, इसको, यह sort हो गया है, okay, यह जो हमारे station आये थे वहाँ पे, यह number of rows जो है, उन station के, number से match करने चाहिए, okay, तो यह left का data था, okay, यहाँ पे मैंने इसको left में place कर दिया है, paste कर दिया है, okay, अभी हमने अपना right का जो data है, इसको यहाँ पे लाना है, मैं इस file को open करता हूँ, okay, same procedure है, text to column, next, next, finish, okay, इसको भी आपने जो है, वो smallest to largest करना है, यहाँ से आपने इसको select करना है, सारे को, और यहाँ से आपने इसको sort कर देना है, ओके, यह हो गया है भी sort, इसको अपने shift control से, upper arrow key से आपने करना है, copy करना है, ओके, और यहाँ पे इस file में लाके आपने paste value कर देना है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अभी यहाँ पे, कि यह सारे station, यह data, यह data, यह data, यह सारे एक दूसरे से numbers के हिसाब से match कर देना है, अभी यहाँ पे हमने offset डालने हैं, अपने fix offset, अगर variable हैं तो आपने वहाँ पे type कर लेना है, यहाँ पे भी, या अगर आपने civil 3D से export किया हैं, तो यहाँ पे आपने paste कर देना है, तो यहाँ पे हमारे fix से ही थे, lanes और shoulder bit से fix से, 3.6 थी, 3.67.2 हो गया और 7.2 प्लस 1.5, 8.7 हो गया है, तो अभी हम अपने slopes और level वगयरा को थोड़ा verify कर लेते हैं, कि इसमें यह match हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, तो यहाँ पे यह सबसे पहला station है, हम लोग यहाँ पे लेते हैं, जो variable है, तो यहाँ पे यह, यहाँ पे एक station है, ओके, यह थोड़े से station variable है, यहाँ पे, हम कोई भी है कि इसमें से check कर लेते हैं, जैसे मैं यह 20 का station है, हम लोग यह check कर लेते हैं, ओके, यहाँ पे civil 3D में, हमारा 20 का station है, ओके, यहाँ पर इसका जो राइट ऐज है, ओके, यहाँ पे राइज क्था हम लोग देख लेते हैं, कि 976 है, 976 है, की अभी हम यहाँ एक्सल में देख लेते हैं, कि यहाँ पर यह 976 follow हो रहा है अभी हम इसका इधर का अधिका देख लेते हैं 528-849 528-849 528-849 ओके और यहाँ पर भी देख लेते हैं हम लो 528-849 तो यह slope के साफ से सारे जो हैं अभी match होना start हो गए है अभी हम कुछ दूसरा station देखते हैं यहां पर यह एक है यह 30 तर्टे का station है अके यहाँ पर राइट एज का देख लेते हैं हम लोग 30 यह 30 का station है ओके यहां पर यह जुह है 03-01 है राइट में पहले हम लैप्त का देख लेते हैं ओके, ओके, 799, 829, 829, 901, 973, 901, 973, ओके, अब भी हम यहाँ पर एज कर यह जो है, यह मैज कर लेते, 031, 031, 021, 021, ओके, और यहाँ पर 997 है, यहाँ पर 997 है, तो यह सारे स्टेशन जो है, यह मैच हो रहे हैं, इसमें, कोई और भी स्टेशन अगर वरिफाई करना चाहें, तो हम कर सकते हैं, देख लेते हैं हम लोग, कहां पर यह मैच करते हैं, रैंटम हम कोई भी चेक कर लेते हैं, जैसे यह 210 का है, यहाँ पर प्लस में है, और यहाँ पर माइनस में है, तो यहाँ पर 210 का स्टेशन चेक कर लेते हैं हम वो आहां पर आता है यह कि यह 210 का स्टेशन है ओके यहां पर 068 है ओके तो सेक्षन में यह 210 का स्टेशन शायद नहीं है ओके यह है ओके तो यहां पर आप लोग देखे तो यह 068 068 है 008 है ओके 008 है और यहां पर देखें तो 864 है यहां पर भी 864 है ओके आभी हम एक्सल में देख लेते हैं है ओके यह 210 है ओके 068 है ओके 008 है ओके 008 है 864 है 864 है यहां पर देखें तो यह 532 372 है 532 372 432 ओके 432 ओके और यहां पर 432 तो यह अलामदोला यह सारे मैच हो रहे हैं यहां पर ठीक है आप लोग देख सकते हैं तो यह शीट जो है यह वीडियो डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी आपको आप अपने प्राजेक्ट के हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं थैंस प्रोग लापिस